Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Navi Mumbai Premier League T twenty की बात करेंगे, जो कि मैच होगा बेलापुर ब्लास्टर्स और अंबरनाथ एवेंजर्स के बीच में। तो चलिए दोनों ही टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कप्तान वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा उसके बारे में बात कर लेंगे। पीछे रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटेसी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करते हैं इस मैच की। इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ये टूर्नामेंट हम लोग पूरी कवर कर रहे हैं। इसके साथ साथ यहाँ से आपको आईसीसी अरेबियन टी ट्वेंटी के वीडियो मिलेंगे, वुमेन्स आईपीएल के वीडियो आपको मिलेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारे टूर्नामेंट के वीडियोज़ मिलने वाले हैं। तो सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारी अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग की ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको टेलीग्राम पर दूंगा। टेलीग्राम से जुड़िएगा और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की। तो ये मैच शाम को छः बजकर पंद्रह मिनट पर मजगांव Cricket ग्राउंड कलम्बोली नवी मुंबई में खेला जाएगा, जहां पर पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो यहाँ पर न्यूट्रल और बैलेंस है। बैलेंस मतलब रन्स की बात की जाए तो रन्स यहाँ पर ठीक ठाक बन जाते हैं, 140 के आसपास मैंने मेंशन किया। अभी देखो यहाँ पर क्या आता ना कि शुरुआत की जो मैचेस थी वहाँ पर रन्स 200 के पार भी गए थे, एक ही बार गया, लेकिन उस लेवल के स्कोर बनते थे। पिछली कुछ मैचेस के अंदर ठीक ठाक स्कोर बन रहे, इवन एक सौ दस, सौ के आसपास भी कई बार स्कोर बने हैं। तो पिछले कुछ मैचेस के अंदर रन नहीं बन रहे। शुरुआत की मैचेस के अंदर पहले बैटिंग करने वाली टीम को एडवांटेज था, लास्ट कुछ मैचेस के अंदर चेजिंग करने वाली टीम को एडवांटेज ज़्यादा रहा है। तो अभी के लिए टीम टॉस जीतकर कुछ चेंज करना पसंद कर सकती है, लेकिन अभी तक मैक्सिमम टाइम देखा गया कि टीम ने टॉस जीत के पहले बल्लेबाजी करना का ही फैसला लिया है। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग यहाँ पर बेलापुर ब्लास्टर्स की, जो कि छः मुकाबले खेले जिसमें से तीन जीती है, तीन मुकाबले हारी है। ओपनिंग में से अमन खान और भावेश पाटिल ने ओपनिंग कर, पटेल ने ओपनिंग करवाया था। अभी देखो अमन खान जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज है, पिछली दो मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया, लेकिन इन्होंने एक चीज़ जरूर की थी, पहली मैच के अंदर हमको वन साइडेड विनिंग करवाया था, <laughs> तो वही कुछ एक्सेप्टेशन इनसे रहेगी। विकेट कीपर बल्लेबाज है, अभी तक तीन मैच खेला है, तीनों ही मैच के अंदर ओपनिंग किया है इसने, तो ले सकते हैं अगर खेलता हुआ नजर आए तो, क्योंकि कंफर्म नहीं है आगे खेलेगा या नहीं खेलेगा। एक एक मैच खेलते फिर नहीं खेलते, फिर खेलते नहीं खेलते, ऐसा है कुछ इनका कुछ। भावेश पटेल जो कि बैटिंग के साथ साथ ओवर्स करवा लेते हैं, कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं रहा पिछले दो मैच के अंदर बैटिंग से ठीक ठाक कर रहे, चौबीस और सोलह जैसे ले सकते हैं। वैसे लास्ट मैच में ओपनिंग करवाया था, बैटिंग ऑर्डर कोई फिक्स नहीं है, देख सकते हैं आप लोग एक बार इनकी बैटिंग भी नहीं आई है। ऋषिकेश पवार हमारे लिए एज अ प्लेयर के साथ कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की चॉइस है, तो इनको तो डेफिनेटली लेके जाना है, इसमें कोई शक नहीं है। इवन इनको भी हमने यहाँ पर कप्तानशिप दी थी, जो कि हमारे लिए बहुत बड़ा बेनिफिशियल साबित हुआ। और बाकी का इनका परफॉर्मेंस पिछले तीन चार मैच के अंदर कंसिस्टेंट है। शुरुआत की दो मैच के अंदर ओवर्स नहीं करवाया था, वहाँ पर मैंने आपको प्रेडिक्ट किया था कि अगर ये भाई साहब ओवर्स करवाएंगे तो डेफिनेटली आपको एक बड़ा एडवांटेज देंगे। फिर इन्होंने ओवर्स करवाने का शुरू किया और वहाँ पर आप देख सकते हैं कि उन्होंने क्या जलवा दिखाया। तो ऐसा ही कुछ होता है, knowledge is very important thing. और हम जो ये, ये चीज़ सारी कहते हैं क्योंकि हमारे पास डेटा होता है, पिछले साल का डेटा है हमारे पास, तो ऐसा ही कुछ है। चिन्मय सुतार जो कि तीनों मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया, लेकिन इन्होंने एक बार ओपनिंग जरूर करवाई है। आ, एक बार हालांकि छब्बीस रन भी किया, सॉरी यहाँ पर पिछली बार भी ऐसा ही था, तीन मैच खेले थे जिसमें से एक बार बड़ा परफॉर्मेंस दिया था। आ, साईराज पाटिल जिनका ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा है, भरोसा कर सकते हैं, ओवर्स वगैरह कभी कभी करवा लेते हैं। सेकंड लास्ट में सतहत्तर रन की पारी भी खेली थी, इसके पहले भी इन्होंने सत्ताईस और इक्कीस जैसे पारियाँ खेली हुई हैं। अंकित चौहान एज अ प्लेयर के साथ कप्तान और वाइस कैप्टनशिप की सेफ पिक है। इवन लास्ट मैच के अंदर ये भी पिछले तीन चार मैच के अंदर हमारे रेगुलर कप्तान वाइस कैप्टन ही है, तो इनको लेके जाएंगे। अतुल सिंह लास्ट मैच के हमारे लिए सबसे बड़े ट्रम्प कार्ड रहे, क्योंकि इनका सिलेक्शन काफ़ी कम था, क्योंकि आप देख सकते हैं पूरी टूर्नामेंट के अंदर इन्होंने कुछ खास नहीं किया। लास्ट मैच के भाई साहब ने चार विकेट निकाल लिए, तो ऐसे कुछ रहता है, इनके ऊपर भरोसा करना है। मैंने आपको बताया था कि ये भले ही विकेट निकाले ना निकाले, लेकिन इनको टीम में से नहीं निकालना है, और यही हमारे लिए एक बहुत बड़ा ट्रम्प साबित हुआ। पिछली बार भी कुछ देख सकते हैं ऐसे बड़े परफॉर्मेंस दिए थे, तो इनका ऐसा ही है, ओवर्स पूरी करवाएंगे तो ऐसे डेफिनेटली आपको एक बड़ा एडवांटेज देंगे, क्योंकि इससे पहले तीन मैच के अंदर एक एक ओवर्स की गेंदबाजी करवाई है, और इसके पहले शुरुआत की दो मैच के अंदर ओवर्स करवाई थी जहाँ पर एक बार इनको विकेट मिला था। अजय बोडाडे विकेट कीपर बल्लेबाज, लास्ट मैच के अंदर सिर्फ एक रन किया, काफ़ी नीचे खेले थे तो अभी के लिए ओके ओके रहेंगे। जलील खान पहली मैच के अंदर तीन विकेट, अभी देखो इनका पैटर्न कैसा है, विकेट निकाली विकेट लेस रहे, विकेट निकाली विकेट लेस रहे, विकेट निकाली, तो आगे आप देख सकते हैं पैटर्न वाइज क्या हो सकता है। बाकी जलील खान का ओवरऑल परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहा है, चाहो तो ले सकते हैं। रोशन यादव ओके ओके रहेंगे, जीएल में लेके जाओगे। इसके साथ यहाँ पर पंकज परदेसी ने शुरुआत के मैच के अंदर तीन विकेट निकाला था, इनका ही ऐसा ही देखो विकेट ले फिर विकेट, तो जलील खान या परदेसी इन दोनों में से किसी एक को ले सकते हो, या तो आप जलील हो सकते हो या फिर आप परदेश जा सकते हो। धर्मेंद्र गुप्ता यहाँ पर डेथ ओवर्स में डालते हैं गेंदबाजी, ध्यान में रखिएगा, ले सकते हैं। हालांकि परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है। स्टार्टिंग में यहाँ पर जलील खान, धर्मेंद्र गुप्ता, डेथ ओवर्स में यहाँ पर अंकित चौहान और इसके साथ यहाँ पर विश्वकर्मा ने सेकंड लास्ट मैच के अंदर करवाया था गेंदबाजी। लास्ट मैच के अंदर I think यहाँ पर गुप्ता ही आएंगे, डेथ ओवर्स में गुप्ता और जलील खान ही डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करेंगे। बाकी बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टैट्स और अपडेट वगैरह telegram channel पे दिए जाएंगे, टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। स्क्वाड पे कोई खास परफॉर्मर नहीं है, लेकिन यहाँ पर एक प्लेयर दिखेगा, वो यहाँ पर ऋग्वेद ऋग्वेद मोरे हैं, जिन्होंने सेक, सेक, दो ही मैच खेला था, एक मैच के अंदर फेल रहे थे, दूसरे मैच के अंदर बासठ किए थे, लेकिन यहाँ पर हमारे वाइस कैप्टन थे और हमको एक बड़ा एडवांटेज मिला था, तो कर सकते हैं आप लोग, अगर खेलता है तो वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा। ए में छः मैच खेली, तीन जीती, तीन हारी। ओपनिंग में यहाँ पर सर्वेश पाटिल और इनके साथ यहाँ पर सुरजन अथावले ने ओपनिंग करवाया। अथावले यहाँ पर अच्छे फॉर्म में चालीस, सोलह, अठारह और फिफ्टी सेवन। बाकी पाटिल बत्तीस, तैंतालीस, उनचालीस जैसे अच्छे फॉर्म में। विकेट कीपर बल्लेबाज यहाँ पर सर्वेश पाटिल, तो ये तो डिफॉल्ट रहेंगे यहाँ पर। इसके साथ सुरजन अथावले को डिफरेंस मतलब इनको भी लेके जाना है, सॉरी यहाँ पर। इसके साथ यहाँ पर विश्वजीत जगदले दिखेंगे, जो कि इनसे एक्सेप्टेशन बहुत बड़ी थी। पिछली टूर्नामेंट के अंदर यहाँ पर बत्तीस के साथ दो विकेट, पंद्रह, दो विकेट यहाँ पर तेईस रन। तो लेकिन यहाँ पर कोई खास परफॉर्मेंस नहीं रहा इनका, एक बार दो विकेट जरूर निकाली इन्होंने, लेकिन फिर भी इनको भी देखो एज अ प्लेयर छोड़ के नहीं जा सकते हैं। बड़ा नाम है यहाँ पर और अनुभवी प्लेयर है, तो कभी भी बड़ा नाम बड़ा कारनामा कर सकता है, चाहो तो ले सकते हैं। मतलब ड्रॉप करना बहुत ज़्यादा रिस्की है। सुमित दिगंबर दिवाले, ओके ओके। निखिल पाटिल भी ठीक है यहाँ पर, इनको भी जीएल में लेके जाओगे। सक्षम झा वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे। शुरुआत में इनके नाम का डंका बजा, पिछली तीनों मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया। बाकी ओवर्स वगैरह करवा रहे हैं, ले सकते हैं। वैसे इनको थोड़ा सा नीचे भेजा जा रहा है, I think ज़रूरत पड़ने पर इनको ऊपर भेजा जा सकता है, इनको बनाए रखेंगे हम लोग टीम के अंदर। इसके साथ एक बार पराग जाधव लास्ट मैच के अंदर विकेट ले रहे। अभी देखो इनका तीन मैच के अंदर लगातार अच्छा परफॉर्मेंस हुआ, फिर इनको टीम के बाहर बैठना पड़ा। लास्ट मैच के अंदर I think एक या दो मैच में आराम देने के बाद इनको खिलाया गया, जहाँ पर दो ओवर्स की गेंदबाजी की, लेकिन इनकी लय टूट गई। तो I think जो लय थी उनकी वो लय टूट गई है। ऐसे भारद्वाज पिछली दोनों मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं, तो ये आपके लिए पंट प्लेयर बन सकते हैं। यश सिंह को लेना है तो भाई यश इनको लेना है। जावेद खान ने पहले मैच के अंदर चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए एक विकेट निकाला था, दूसरे मैच के अंदर विकेट लेस रहे। पिछली बार दो मैच खेले थे, दोनों मैच के अंदर विकेट निकाला था। भाविन दर्जी को डिफरेंशियल में रिस्की खेलो तो लीजिएगा। बाकी स्टार्टिंग में यहाँ पर जावेद खान और यश सिंह, डेथ ओवर्स में अब भाविन दर्जी और भारद्वाज डेथ में आ सकते हैं। इसके अलावा बेंच में से कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके भी स्टैट्स और अपडेट वगैरह टेलीग्राम में दिए जाएंगे। टेलीग्राम से जुड़िएगा, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसी लिंक से टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। अभी यहाँ पर भी एक प्लेयर दिखेगा और वो है यहाँ पर संकेत गोवारी, जो एक मैच खेला था, बैटिंग नहीं आई थी। लेकिन ध्यान में रखिएगा, अगर लाइनअप में दिखता है तो ये प्लेयर आपकी टीम का हिस्सा होना चाहिए। भाई पिछली बार देख सकते हो आप लोग, तो विकेट टेकर गेंदबाज है और इनको नहीं ड्रॉप कर सकते। इसके साथ जब नंदन कामत अगर खेलते हैं तो आपके लिए एक अच्छी पिक हो सकती है। मैं ये चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि भाई हर मैच के अंदर यहाँ पर तीन चार बदलाव रहते हैं टीम के अंदर, तो इसके लिए यहाँ पर आप स्क्वाड भी अच्छे से देख लीजिएगा। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी डीएमओ फैंटासी टीम कौन सी हो सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से हम लोग यहाँ पर एस पाटिल को लेके जा रहे हैं। यहाँ पर आपके लिए अमन खान भी बेस्ट ऑप्शन है। दोनों में किसी एक को ले सकते हो क्योंकि दोनों ही अपनी अपनी टीम के लिए ओपनिंग करवा रहे हैं। बैटिंग सेक्शन में यहाँ पर पी पी जाधव है, सुरजन अथावले और यहाँ पर भारद्वाज, दोनों का ही सिलेक्शन काफ़ी कम है, लेकिन दोनों ही यहाँ पर अच्छे फॉर्म में यहाँ पर। सुरजन अथावले जो कि यहाँ पर पिछली कुछ मैचेस के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं और भारद्वाज जो कि पिछली दोनों मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं। इसके साथ यहाँ पर ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर साईराज पाटिल है, वी जगदल है, इसके साथ यहाँ पर यश सिंह और यहाँ पर ऋषिकेश पवार हमारी टीम के अंदर रहेंगे।
बाकी तो यहाँ पर कोई खास ऑप्शंस नहीं है। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर अंकित चौहान है, इसके साथ यहाँ पर अतुल सिंह और यहाँ पर एस झा हमारी टीम के अंदर रहेंगे। बाकी आपके लिए देखो गुप्ता बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि ये बंदा यहाँ पर स्टार्टिंग में देते हुए दोनों में गेंदबाजी करवा लेता है। जावेद खान, भावेंद्र जी या पर जलील खान, ये सारे प्लेयर्स को आप लोग डिफरेंशियल में ले सकते हो, क्योंकि इन्होंने एक एक मैच के अंदर कुछ अच्छे अच्छे परफॉर्मेंस दिए हुए हैं। टीम की बात करते हैं तो टीम के कप्तान है हमारे यहाँ से ऋषिकेश पवार, वाइस कैप्टन यहाँ पर अंकित चौहान है। इसके अलावा बहुत सारी पब्लिक यहाँ पर करीब उनचालीस परसेंटेज लोगों के वाइस कप्तान है, तो चाहो तो यहाँ पर यश सिंह को कर सकते हो। बाकी तो यहाँ पर कोई ज़्यादा रिस्क नहीं लेना है हमें। टीम कुछ इस तरह से ही रहेगी, इसमें कुछ बदलाव वगैरह रहेंगे तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम में दी जाएगी। तो इसके साथ साथ यहाँ से अपडेट वगैरह भी आपको टेलीग्राम में दिया जाएगा। टेलीग्राम से जुड़ेगा लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, उसी लिंक से ज्वाइन करना। वीडियो अच्छा लगे लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो और साथ ही में यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो जल्दी से जल्दी मिलेंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, तब तक आप लोग करोगे क्या, देखो करना कुछ नहीं, सिंपल सी बात है। वीडियो को देख रहे हो पूरा देखो, अच्छे से एनालिसिस करो, अच्छी टीम बनाओ, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।